आल रैट, सो friends ना हमारी life का एक बहुत खुबसूरत हिस्सा होते हैं, हमारे जिगर के टुकडे होते, लेकिन कुछ friends ऐसे होते जो आपके दिल के टुकडे टुकडे कर देते हैं और मेरा यकीन मानो आप इन दोस्तों की पीछे अपना दिमाग खराब कर रहे हो अपने पैसे खराब कर रहे हो और सबसे ज़्यादा important आपका time खराब कर रहे हो तो इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाल है ऐसे पांच दोस्तों के बारे में जिन से आपको दूर रहना चाहिए तो सीधा चलते हम वीडियो की तरफ और बार बार में इनको दोस्त कह रहा हूं लेकिन एक्चलिए दोस्त कहने के लायक नहीं इने हमें फेक फ्रेंड्स कहना चाहिए फेक फ्रेंड नंबर वन कुछ इस टाइप के होते हैं अरे यार मैं तेरे घर के यहां पर इखाड़ा हूँ एक छोटी सी प्रॉब्लम है तू आ सकता है कि थोड़ी दिर के लिए बाहर अरे यार भाई मैं तो मुवी देखने आया हूँ यार कुछ अर्जेंट है तो बता तू मैं तो अभी आनी पहूंगा यार सोरी यार बाब में देखो मिलता हूं कला कि एक छोटी सी एल्प चाहिए थी यार लास्मन में देखो पांच जार रुपए दिए दिर तरे को याद हो तो अरे मैं तो खाली दो ती नजार फिर पास हो तो मेरे को देना है और कल में को एक्च्वली डैडी को दिखाने जाना है घॉस्पिटल तो मेरे पास अभी कैश नहीं है इतना अवेलेबल करें अपने एसे फ्रेंट की बहुत बार है लेकिन जब आपको जरूरत पड़ी वहां पर नहीं थे उनके बहाने जरूर थे ये वाले जो फेक फ्रेंड्स देना ये लोग बाते तो उना बहुत बड़ी बड़ी करेंगे कि मेरे भाई तु बारा बजे फोन कर तेरे को जो हैल चाहिए आदी रात को फोन कर मैं ये कर दूँगा वो कर दूँगा असलियत में पता ही क्या है इनको दुफैर को बारा बजे फोन करूंगे न ये दुफैर को भी नहीं उठाएंगे फोन और बोलेंगे भाई मैं कहीं busy हूँ जब भी आपको इनकी जरूरत पड़ी है हमेशा बहाने बनाते रहे कि भाई मैं यहाँ पे नहीं हूँ मैं वहाँ पे नहीं हूँ अरे मैं तेरे पास होता ना भाई तो तेरा काम ऐसे कर देता इसे दोस्तों आपको लाइफ में कभी आगे बढ़ता हुआ देख नहीं सकते इनको ना इश्या हो जाएगी आपस आगे बढ़ोंगे तो यह कोशिश करेंगे आपको वापस खीच के पीछे लानेगी यह लोग ना आपके पीट के बिच आपकी बुराईया करते ही जाएंगे ऐसे दोस्तों रखने से अच्छा है आप एक साप पालो क्योंकि ऐसे दोस्ते आप उमीद रखोंगे कि भाई यह मेरी ज़रूवत के वक्त हैल्प करेगा या फिर यह मेरा भाई और आपका विश्वाष तोड़ेगा उससे अच्छा तो एक साप है आप साप को लाओंगे पता है कि इसके नीचर में दसना है साप का आप सोच लोगे कि यह डस लेगा लेकिन यह दोस्त ऐसे होते ना जो बूरे अन्प्रेडिक्टेबल होते यह कभी भी हमारे लंका लगा सकते हमारी लिस्ट पे तीसरे फेक फ्रेंड्स आते जो बस अपना एक ग्रूप बनाना चाहते स्मोकर ग्रूप या फिर एक ड्रिंकिंग ग्रूप अगर आपकी हैबिट नहीं है ना शराब पिने की या सिग्रेट पिने की लेकिन वो लोग आपकी हैबिट अराम से डलवा देंगे अगर एक सचा दोस्त को इडिक्षन में फस गया होता है तो वो दूसरे दोस्त को कभी नहीं बोलता है कि भाई तो यह चीज कर लेकिन ये लोग कैसे होते ये लोग smoking करते वक्त बोर ना हो जाते न इसी अपना group बड़ा बनाना चाहते और एक ताइम ऐसा आजाता है जब आप अपने उस दोस्त से साथा सिग्रेट पीने लग जाते हो या फिर दारू पीने लग जाते हो और आपके माबाप परेशान होते है वो चीज तो पूरी अलगी है तो अगर ऐसा कोई भी फ्रेंड आपको आखे बोलता है ना सिग्रेट पी ले मेरे साथ दारू पी ले ये कर ले तेरे भाई की कसम ऐसे दोस्तों को बोलना निकल पहले फुरसत में निकल ऐसे दोस्तों को छोड़ने से पहले एक बार कोशिश करना कि आप लोग इनको सुधार सको लेकिन इनको सुधारते सुधारते अगर आपके अंदर बुरी आदे आने लग जायना मेरे भाई तो फिर आपको छोड़ देना चाहिए जितना जल्दी हो सके हमारी लिस्ट में चौथे नंबर पर ऐसे फेक फ्रेंड आते हैं जिनका लड़कियों के मामले में थोड़ करवाएंगे या फिर आपकी रिलेशन के अंदर करेश करवाएंगे बात करते हैं उनकी जो हमारे लिस्ट पर है फिफ्ट नंबर पर अब मैं इनको ना फेक फ्रेंड नहीं कहूंगा लेकिन यह ऐसे फ्रेंड जरूर है जिनसे आप पूद दूर रहना चाहिए इसा फ्रें लिए और गरवाले तो आप लोग बहुत कोशिश करते हैं उसको खुश करने की लेकिन वो मेरा भाई खुश होता ही नहीं है वो हमेशा बस अपने दुखी माइंड सेट लेके बैठा रहेगा अगर आप ऐसे लोगों के साथ जादा रहते हो ना तो आपका माइंड सेट भी लग रहा है लेकिन ऐसा नहीं है मेरे भाई आपने बहुत कोशिश की उसको ठीक करने की उसको खुश करने की उसको अच्छे से रखने की पर यार वो खुश रही नहीं पाता है वो बस नेगेटिवीटी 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 फैला रहा है आपसे भी बहुत पीछे और भी बहुत सारे लोग हैरान होंगे यह है वो पास्क्राइब के फ्रेंड जिन से आपको दूर रहना चाहिए कॉमेंट में जरूर बताना अगर आपका कोई ऐसा दोस्त है या फिर कोई इन पास्ट ऐसा कोई दोस्त था उमीद है आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करना ना भूले शेर करना बिल्कुल भी ना भूले आपका भाई ऐसी ही वीडियो बनाता रहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाना मिलते हम अगली वीडियो में तब तक के लिए stay tuned